नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का Indias student academy पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं MP PNST exam के बारे में। दोस्तों, यह एग्ज़ाम 17 और 18 अक्टूबर को होने वाला है मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों, जो भी छात्र इस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह वीडियो बहुत ही उपयोगी होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे अच्छे नंबर ला सकते हैं इस एग्ज़ाम में और कैसे अपनी रैंक सिक्योर कर सकते हैं। रैंक का बहुत ही महत्व है दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना चाह रहे हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आप पीएनएसटी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो please do subscribe our channel and get notification. तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और सबसे पहले हम बात करते हैं कि MP PNST परीक्षा में टोटल क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं। जो पीएनएसटी का एग्ज़ाम होता है, प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट, इसमें टोटल 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 150 मार्क्स का यह पेपर होता है। एक क्वेश्चन के लिए एक नंबर यहाँ पर दिया जाता है, ठीक है। अब किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं? फिजिक्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं 30, केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं 30, बॉटनी से 30, जूलॉजी से 30, इंग्लिश से 30। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पाँच सब्जेक्ट्स हैं, थर्टी थर्टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और फाइव इंटू थर्टी हो जाता है वन फिफ्टी। तो दोस्तों 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इन 150 क्वेश्चन में से आपको कितने नंबर लाने होंगे ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए? तो सबसे पहले हम बात करेंगे पिछले सालों में पीएनएसटी का कट ऑफ कितना रहा है और 2022 में इसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रहने वाला है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे किस सब्जेक्ट से आपको कितने नंबर लाने होंगे आपका सिलेक्शन सिक्योर करने के लिए। चलिए, यहाँ पर हमने देखा किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आगे हम बात करते हैं जो 2020-21 में कट ऑफ रहा है वह कितना रहा है। देखिए, जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कट ऑफ रहा है लगभग 69 मार्क्स, 69-70 मार्क्स के समथिंग कट ऑफ रहा है। ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो 68 के समथिंग कट ऑफ रहा है, इनसे ऊपर ही रहा है, ठीक है। पॉइंट में इनसे पॉइंट में मार्क्स ऊपर ही रहा है, जैसे 68.5, 68.9 इस प्रकार से। एससी कैटेगरी का कट ऑफ 64 के आसपास रहा है, एसटी का 60 और ईडब्ल्यूएस का 61। मैं आपको बता दूं जो टॉप रैंकर रहे हैं पीएनएसटी में, उसका मैंने आपको वीडियो बना के प्रोवाइड किया है। जो टॉप रैंकर्स हैं उनने 150 में से एक सौ इक्कीस इक्कीस मार्क्स तक लाए हैं। एक सौ पंद्रह, एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह, इस प्रकार से मार्क्स उनने अचीव किए हैं, इस प्रकार से उनने मार्क्स प्राप्त किए। तो रैंक अच्छी लाने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। मिनिमम का टॉप तो यहाँ पर दिया हुआ है, किसी छोटे कॉलेज में एडमिशन आपको मिल जाएगा, कम से कम मार्क्स अगर आपके आते हैं, आप कट ऑफ क्लियर करते हैं तो। लेकिन अच्छा कॉलेज अगर आपको चाहिए है, अच्छे कॉलेज से पढ़ाई करना है तो आपको अच्छी रैंक लानी होगी। अब यहाँ पर हमने बात की दोस्तों जो 2020-21 का कट ऑफ रहा है। अब हम बात कर लेते हैं 2021-22 का एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना हो सकता है पीएनएसटी एग्ज़ाम का। देखिए यह जो कट ऑफ है 2021-22 में इंक्रीज़ होने वाला है। क्या होने वाला है? इंक्रीज़ होने वाला है। इंक्रीज़ होने का कारण क्या है कि अब दोस्तों स्टूडेंट को जो स्टडी मटेरियल है ऑनलाइन बहुत ईजिली मिल रहा है, ठीक है, और कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है अब इस परीक्षा के लिए। तो इस एग्ज़ाम का कट ऑफ इस वर्ष इंक्रीज़ हो सकता है और डेफिनेटली इंक्रीज़ होगा, ठीक है। कम भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि एक्सपेक्टेड कट ऑफ यहाँ मैं बता रहा हूँ, कोई फाइनल कट ऑफ नहीं है, कम भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है, बट अकॉर्डिंग टू मी यह कट ऑफ इंक्रीज होगा, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कट ऑफ रहने वाला है पचहत्तर से अस्सी नंबर, ओबीसी के लिए सत्तर से पचहत्तर, ठीक है, इससे प्लस माइनस भी हो सकता है, सत्तर से नीचे भी जा सकता है, पैंसठ भी हो सकता है, ऊपर भी जा सकता है। एससी के लिए cut off sixty five to sixty nine रह सकता है। जो पिछले सालों के जो कट ऑफ है उनके अनुसार है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं बता रहा हूँ। एसटी का कट ऑफ इकसठ से चौंसठ नंबर रह सकता है, ईडब्ल्यूएस का साठ से अड़सठ नंबर रह सकता है। यहाँ पर कट ऑफ में पाँच अंकों का प्लस माइनस हो सकता है, ठीक है, या दो से तीन नंबर का प्लस माइनस हो सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं जो स्ट्रेटजी हमें फॉलो करनी है इस एग्ज़ाम को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करने के लिए, उस स्ट्रेटजी के बारे में। देखिए दोस्तों, मैंने ऊपर पहले ही आपको बता दिया हूँ, पाँच सब्जेक्ट से क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, ठीक है। Physics, chemistry, botany, zoology. Botany zoology ये आपका बायोलॉजी वाला सेक्शन होता है और बायोलॉजी वाले स्टूडेंटों के लिए ही यह फॉर्म आता है, ठीक है। तो जो भी छात्र इस फॉर्म को भरते हैं उनकी बायोलॉजी स्ट्रांग रहती ही होगी, क्योंकि बायोलॉजी में टोटल थ्योरी रहता है, कुछ नहीं रहता, पढ़ना रहता, समझना रहता, रटना रहता है। मतलब बायोलॉजी से कितना पूछा जा रहा है, साठ नंबर का पूछा जा रहा है, सिक्सटी मार्क्स का यहाँ पर सीधे सीधे बायोलॉजी से पूछा जा रहा जा रहा है। मतलब साठ नंबर की सीधे सीधे आपसे थ्योरी पूछी जा रही है। तो थ्योरी में आपको क्या करना रहता है, कुछ नहीं, पढ़ना है, समझना है, समझ में नहीं आ रहा तो रटना है। अगर एग्ज़ाम क्लियर करना है तो दो चीज़ करनी पड़ेगी, या तो समझ लो और समझ में नहीं आ रहा है तो रट लो। तो बायोलॉजी में जो टोटल थ्योरी क्वेश्चन आते हैं इनको समझ लो या रट लो, क्योंकि थ्योरी आप बायोलॉजी ग्रुप के स्टूडेंट हैं, अगर आप बायोलॉजी ग्रुप के स्टूडेंट होकर इसमें अच्छा नहीं पढ़ पा रहे हैं तो फिर दोस्तों दिक्कत है। तो आपको अच्छे से पढ़ना है और आपको खुद से एक्सपेक्ट करना है कि आप बायोलॉजी सब्जेक्ट में साठ में से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकें। यहाँ पर मिनिमम मैंने एक जो टारगेट रखा है चालीस नंबर का रखा है, ठीक है। तीस नंबर आप बॉटनी में ले आओ, तीस देखिए बीस नंबर बॉटनी में ले आओ, बीस नंबर जूलॉजी में, तीस, तीस में से बीस ही लाना, मतलब दस क्वेश्चन आप छोड़ भी रहे हैं हर सब्जेक्ट में, तो आप आसानी से लास्ट में देखिएगा कैसे आप एग्ज़ाम क्लियर कर रहे हैं। बॉटनी में आपने बीस नंबर ले आए, जूलॉजी में बीस ले आए, चालीस नंबर आप ले आए इन दो सब्जेक्ट से, या इन दो सब्जेक्ट से आपको कैसे भी करके चालीस नंबर लाना है, चाहे किसी में सत्रह लाओ और किसी में तेईस लाओ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बॉटनी वाले जो सेक्शन होता है कम ही होता है, और यहाँ पर लिमिट जूलॉजी में लिमिटेड टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यहाँ से आप सिक्सटी मार्क्स ले आए। अब हम बात करते हैं फिजिक्स की। फिजिक्स की ऑलरेडी मैं वीडियो बना के आपको दे रहा हूँ, जिसमें न्यूमेरिकल पढ़ा रहा हूँ। अगर आपने न्यूमेरिकल कर लिए, आपसे न्यूमेरिकल बन गए, मतलब आपका एग्ज़ाम पहले अटेम्प्ट में ही क्लियर हो जाएगा। आपने न्यूमेरिकल कर बना लिए फिजिक्स के तो आपका एग्ज़ाम फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर हो जाएगा। मैं न्यूमेरिकल के सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा हूँ। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और चैनल को विजिट करें, प्लेलिस्ट में जाएं और उन, उन वीडियोस को देखें जिनमें मैंने पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कराया है, ठीक है, स्पेशली न्यूमेरिकल को। तो फिजिक्स में थ्योरी और न्यूमेरिकल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने मान लिया कि फिजिक्स में थ्योरी से पंद्रह और न्यूमेरिकल से पंद्रह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, लगभग इतने इतने क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, या कभी-कभी थ्योरी से थोड़ा कम हो जाते हैं और न्यूमेरिकल बढ़ जाते हैं, या न्यूमेरिकल थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन कम हो जाते हैं, थ्योरी बढ़ जाती है। तो लगभग पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर थ्योरी और न्यूमेरिकल के पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, देखिए न्यूमेरिकल तो सभी स्टूडेंट सॉल्व नहीं कर पाते हैं, तो आपको फिजिक्स की थ्योरी पर ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। न्यूमेरिकल पर भी फोकस करना है, लेकिन थ्योरी टफ नहीं आती है, इजी आती है। फिजिक्स से सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो क्वेश्चन आपसे बनने चाहिए, ठीक है। आप पंद्रह में से अगर नौ नंबर यहाँ पर ला रहे हैं, पंद्रह में से नाइन मार्क्स अगर आप फिजिक्स में ला रहे हैं, और न्यूमेरिकल में दोस्तों फिजिक्स के आप पंद्रह में से पाँच नंबर सिर्फ आपको लाना है, पाँच न्यूमेरिकल बस सही कर लो, द-, दस न्यूमेरिकल छोड़ दो, मतलब यहाँ पर नौ पाँच आपके चौदह मार्क्स हो गए। कितने मार्क्स हो गए फिजिक्स में? चौदह नंबर हो गए, ठीक है। अब हम बात करते हैं केमिस्ट्री की।
केमिस्ट्री भी थोड़ा सा टफ सब्जेक्ट होता है, यहाँ पर थोड़ा सा टफ क्वेश्चन रहते हैं। थ्योरी क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर लेंगे, लेकिन इसके न्यूमेरिकल थोड़ा सा टफ रहते हैं, ठीक है। इतना भी टफ नहीं रहते हैं, आप पढ़ेंगे तो ईजिली बन जाएंगे। इसके न्यूमेरिकल भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। यहाँ पर भी आपको ज़्यादा नंबर, ज़्यादा टारगेट नहीं दे रहा हूँ मैं, जो आ, जो ऑल्टरनेट सब्जेक्ट है ना उनमें मैं आपको कम टारगेट दे रहा हूँ, जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उनमें आपको कम मार्क्स लाने। तो केमिस्ट्री में आपको पंद्रह नंबर लाने हैं तीस में से, ठीक है। अब कैसे भी करके, चाहे आप सुबह शाम पढ़ो, एक टाइम पढ़ो, तीन टाइम पढ़ो, लेकिन आपको केमिस्ट्री पढ़ना है, थ्योरी पर फोकस करना है, न्यूमेरिकल पर भी फोकस करना है, जिन टॉपिक से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं उनको कवर आपको करना है। तो पंद्रह मार्क्स अगर आप केमिस्ट्री में ले आते हैं तीस में से, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैंने फिजिक्स और केमिस्ट्री का टारगेट कम रखा, फिजिक्स में चौदह नंबर का और केमिस्ट्री में पंद्रह नंबर का। अब आती है बारी किसकी, इंग्लिश की। देखिए इंग्लिश में आपको पता है बहुत इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आर्टिकल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टेंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब से, हेल्पिंग वर्ब से, मॉडल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रीफिक्स, सफिक्स, एक एक अनसीन पैसेज आपको दे दिया जाता है, एक पैसेज दे दिया जाता है और उससे सीधे सीधे चार से पांच क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और उन चार से पांच क्वेश्चन में से आपसे दोस्तों सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। इतना ईजी वह पैसेज रहता है। पाँच में से चार क्वेश्चन तो आप ज़रूर बना लेंगे और बहुत इजी क्वेश्चन रहते हैं इसके, प्रपोजिशन इजी पूछी जाती हैं, आर्टिकल ए एन द के अलावा रहते ही नहीं हैं, तो आप आर्टिकल के तीन से चार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अगर आप ए एन द आर्टिकल को अच्छे से पढ़ लेंगे तो तीन नंबर तो आपके वैसे ही कंप्लीट हो जाएंगे। प्रीफिक्स सफिक्स बन ही जाते हैं, मॉडल्स टेन सभी से बन जाते हैं। तो इंग्लिश को हम एक स्कोरिंग सब्जेक्ट बोल सकते हैं। यहाँ पर आप 25 नंबर आसानी से ला सकते हैं, तीस में से 25 नंबर आसानी से ला सकते हैं। तो टोटल कितने मार्क्स हो गए आपके, टोटल हो गए देखिए बायोलॉजी से 40, फिजिक्स से 14, केमिस्ट्री से 15 और इंग्लिश से 25। इंग्लिश से आप 20 नंबर भी ला रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, इतने में भी आपकी अच्छी रैंक आ जाएगी, ठीक है। तो टोटल यहाँ पर 94 मार्क्स आप प्राप्त कर रहे हैं अगर इस स्ट्रेटजी को फॉलो कर रहे हैं, इस प्रकार से आप स्टडी कर रहे हैं तो। तो चौरानबे नंबर मतलब आपकी रैंक सिक्योर है, आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा, आपकी अच्छी रैंक आएगी। तो दोस्तों अच्छी रैंक लाने के लिए आपको अच्छी स्ट्रेटजी फॉलो करनी है। हर सब्जेक्ट का आपको अलग-अलग सिलेबस तैयार करके उसका शेड्यूल बनाकर उसको पढ़ना है। और न्यूमेरिकल अगर आपसे नहीं बनते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हम न्यूमेरिकल प्रोवाइड आपको कर रहे हैं।
क्योंकि कहानी दोस्तों न्यूमेरिकल में ही उलझती है। अगर फिजिक्स केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल नहीं बनेंगे तो आपके नंबर दोस्तों अच्छे नहीं आएंगे फिजिक्स केमिस्ट्री में। तो आपको न्यूमेरिकल पर फोकस करना है ज़्यादा से ज़्यादा और न्यूमेरिकल को सॉल्व करना सीखना आपको पड़ेगा। तो अगर इतने नंबर आप लाते हैं तो आपकी रैंक सिक्योर हो जाती है, आपको अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों ऑल कैटेगरी का कट ऑफ इतने नंबर में क्लियर हो जाएगा। अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो please do subscribe my channel and दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.